दुनिया में महत्मा गांधी एक बहुत बड़े भाहन मातना थे ते क्या इस 75 साल में हमारी जिम्मेबारी नहीं थे क्या कि पुरी दुनिया महत्मा गांधी को जाने रिक्या मजाक लगा रखा है 1930 की टाइम मैगजीन का person of the year देख लो कौन था महत्मा गांधी जी थे टीन बार टाइम मैगजीन पर फ्रंट पेज पर उनकी फोटो छपी थे रहे पूरी दुनिया जानती थी उन्हें 1930s-40s से ही फ्रधान मंतरी मोधी ने एवीपी नूस के एक एंटरव्यू में ऐसा बचकाना बयान दिया था कि अगर यही बयान कोई बिपक्च का नेता दे देता तो उस पर अब तक गोधी मीडिया में बवाल मत जाता दोस्तो पीम मोधी ने अपने इस वाइरल वीडियो में कहा कि महात्मा गांधी जी को पहले कोई नहीं जानता था मगर 75 सालों तक सरकारों ने कुछ नहीं किया कि महात्मा गांधी की पहचान बनाने के लिए लेकिन जब गांधी फिल्म बनी तब जाकर दुनिया में पता चला कि महात्मा गांधी भी कोई महान हस्ती है अब दोस्तों पी एम मोधी के इस वीडियो को लेकर सोशल मीडिया यूजर्स उनका मजाग बनाने में लगे हुए हैं वहीं आपको बता दे मसहूर यूटूवर धुरबराटी ने एक वीडियो शेयर किया जिसमें महात्मा गांधी वाले दावे को लेकर पी एम मोधी की पोल खोल डा ली यार अब तो हदी कर दिये इंटर्वियो में कहते हैं कि महात्मा गांधी को गांधी मूवी आने से पहले कोई जानता ही नहीं था कोई नहीं जानता है मा को न बनी पहरी बार जब गांधी फिल्म बनी तब दुनिया में क्यूरियोसिटी हुई का चैई क्या कौन है रे क्या मजाक लगा रखा है 1930 की टाइम मैगजीन का person of the year देख लो कौन था महात्मा गांधी जी थे तीन बार टाइम मैगजीन पर फ्रंट पेज पर उनकी फोटो चपी थे रे पूरी दुनिया जानती थी उन्हें 1930s 40s से ही और कहते हो कि कोई जानता ही नहीं था मतलब जानकारी नहीं है तो चुप बैठे रहो अरे तो क्या संडे की छुट्टी पर अब बैन लगाना चाहते हो इससे पहले एक इंटर्वियों में कहते हैं कि मेरी मा की गुजर जाने के बाद मैं कन्विंस्ट हूँ कि मुझे मेरी मा ने पैदा नहीं किया है कोई भी मानसिक रूप से नॉर्मल इंसान ऐसी बाते करेगा क्या मतलब सोचकर देखो अगर आपका दोस्त ऐसी चीजे बोलने लग जाए अपको क्या लगेगा अपने दोस्त के बारे में बताओ जरा मुझे कॉमेंट्स में लिख कर